तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं सबसे पहले आप लोगों को सिलेक्शन प्रोसेस की, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आप लोगों का फिजिकल कराया जाएगा। फिजिकल में आप लोगों का जो है पहले पीएसटी होगा, ठीक है, उसके बाद आप लोगों का रिटन एग्जाम कराया जाएगा, उसके बाद आप लोगों का ट्रेड टेस्ट होगा, फिर फाइनली आप लोगों का मेडिकल कराया जाएगा, फिर उसके बाद मेरिट के आधार पर आप लोगों का सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। तो फिजिकल में सबसे पहले आप लोगों का पीएसटी कराया जाएगा और पीएसटी में जी हाँ दोस्तों आप लोगों को पीएसटी में आप लोगों का जो है हाइट मापा जाएगा। क्या मापा जाएगा आप लोगों का? हाइट आप लोगों का पीएसटी में मापा जाएगा। उसके बाद आप लोगों का वेट मापा जाएगा कि आप लोगों का वेट कितना है, ठीक है, वेट आप मापा जाएगा। उसके बाद फाइनली आप लोगों का जो है चेस्ट मापा जाएगा, ठीक है, कितना मापा, क्या मापा जाएगा, चेस्ट आप लोगों का मापा जाएगा। केवल इतना ही आप लोगों का प्रोसेस रहेगा, ठीक है। जो बच्चे सोच रहे हैं कि रनिंग भी कराया जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों का कोई भी आप लोगों का रनिंग नहीं होने वाला, ठीक है, यानी कि आप लोगों का रनिंग नहीं होने वाला है। केवल आप लोगों को हाइट वेट चेस्ट मापा जाएगा, उसके बाद आप लोग रिटर्न एग्जाम के लिए बिल्कुल भी रेडी हो जाएंगे, ठीक है। तो पीएसटी में आप लोगों का हाइट वेट जो चेस्ट रहेगा वो आप लोगों का किस आधार पर मापा जाएगा, मैं आप लोगों को उसको भी आप लोगों को बता दूं कितनी आप लोगों की हाइट रहेगी है, मेल कैंडिडेट की हाइट क्या रहेगी, फीमेल कैंडिडेट की हाइट क्या रहेगी, ठीक है। तो सारी जानकारी इसके बारे में भी आप लोगों को यहाँ पर दे देता हूँ। तो मेल कैंडिडेट की जो हाइट रहेगी वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहेगी, ठीक है। बात करें वहीं फीमेल कैंडिडेट की, तो फीमेल कैंडिडेट की हाइट एक सौ पचपन सेंटीमीटर रहेगी है। इसके अलावा जो लोग इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, ठीक है, उनकी हाइट जो एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर रहेगी और फीमेल कैंडिडेट का एक सौ पचास सेंटीमीटर हाइट रहेगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आप लोगों के जो है चेस्ट की, ठीक है। तो चेस्ट जो रहने वाला है आप लोगों का जो है, ठीक है, वो आप लोगों का नॉर्मल कैंडिडेट का जो है वो सतहत्तर सेंटीमीटर रहना चाहिए, जिनमें पाँच सेंटीमीटर आप लोगों को चेस्ट को फुलाना पड़ेगा और वो हो जाएगा आप लोगों का बयासी सेंटीमीटर। वहीं जो आप लोगों को पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं उनका जो है चेस्ट जो है छियासी छिहत्तर रहना चाहिए, फुलाने के बाद इक्यासी होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट का कोई भी चेस्ट नहीं मापा जाएगा, ठीक है। बात करते हैं वेट की है, तो वेट जो यहाँ पर आप लोगों के हाइट के अकॉर्डिंग ही आप लोगों का वेट मापा जाता है। फिलहाल वेट में जो है कोई भी स्टूडेंट जो है फिजिकल में नहीं छाटा जाता कि वेट के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोगों को क्लियर हो चुका है। बात कर लेते हैं आप लोगों के रिटन एग्जाम की, ठीक है। तो रिटन एग्जाम में भी काफ़ी सरल क्वेश्चन आप लोगों के आते हैं। नॉर्मली सबसे जो है निचले स्तर पर आप लोगों का एग्जाम जो होता है ग्रुप डी का, ठीक है। तो ग्रुप डी में भी आप लोगों का जो है उतना हार्ड क्वेश्चन पूछता है, उससे भी निचले लेवल में आप लोगों का जो है इसका जो है सिलेबस आप लोगों का रहता है। बहुत ही सरल सरल क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर जो है इसके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। टोटल सौ नंबर का आप लोगों के क्वेश्चन आते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सौ नंबर के क्वेश्चन आते हैं। पार्ट वन में आप लोगों को जनरल इंटेलिजेंस रहेंगे जिसमें पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस नंबर के।
जनरल पार्ट बी में रहेगा, ठीक है, जनरल नॉलेज, ठीक है, जनरल नॉलेज में भी आप लोगों को 25 क्वेश्चन रहेंगे 25 नंबर के। अर्थमेटिक्स रहेंगे यानी कि मैथ रहेगा आप लोगों का 25 क्वेश्चन 25 नंबर के। जनरल इंग्लिश और हिंदी, ठीक है, ये ऑप्शनल रहता है, आप लोग कौन सा चुनते हैं, चाहे तो आप लोग हिंदी भी आप लोग दे सकते हैं, चाहे तो इंग्लिश, ठीक है, ये भी 25 क्वेश्चन रहेंगे 25 नंबर के, जिसके लिए पूरा ओवरऑल आप लोगों को दो घंटे का टाइम आप लोगों को दिया जाएगा, ठीक है, दो घंटे का पूरा आप लोगों को टाइमिंग दिया जाएगा। उसके बाद आप लोगों का जो है रिटन एग्जाम के बाद आप लोगों का ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। ट्रेड टेस्ट में आप लोगों का टाइपिंग होने वाला है। टाइपिंग में आप लोगों का जो है टाइपिंग कराया जाएगा, जिसके लिए हिंदी के लिए, ठीक है, हिंदी के लिए आप लोगों को जो है तीस वर्ड, ठीक है, तीस वर्ड पर मिनट आप लोगों को टाइपिंग करना पड़ेगा। वहीं इंग्लिश के लिए आप लोगों को जो है पैंतीस वर्ड, जी हाँ दोस्तों, पैंतीस वर्ड पर मिनट आप लोगों को टाइपिंग यहाँ पर कराई जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का मेडिकल होगा, फिर फाइनल सिलेक्शन आप लोगों का किया जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों का डेट के बारे में कि फिजिकल आप लोगों का कब कराया जाना है, ठीक है। तो फिजिकल की मैं बात करूँ तो पहले आप लोगों का जो है 2019 की आप लोगों को सीआईएसएफ की जो वैकेंसी आई थी, अभी उसका भी प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उसका भी जो है प्रोसेस चल रहा है और उसके एग्जाम जो कराए जाने हैं वो आप लोगों का बारह नवंबर, जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बारह नवंबर और तेरह नवंबर को आप लोगों का इसके जो है एग्जाम है, तो इसको पहले कंप्लीट करा लिया जाएगा। उसके बाद सबसे पहले आप लोगों का पीएसटी होने वाला है इस एग्जाम का, ठीक है। कांस्टेबल जो है आप लोगों का जो है हेड कांस्टेबल जो है का आप लोगों का जो ये वैकेंसी आप लोगों की आई हुई है एचसीएम की और एएसआई पोस्ट की, ठीक है। तो इसके जो है आप लोगों का अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसंबर या फिर आप लोगों को जनवरी, ठीक है, दिसंबर या जनवरी के फर्स्ट वीक, ठीक है, कब कराया जाएगा, फर्स्ट वीक तक आप लोगों को इस वैकेंसी का जो है पीएचडी कंप्लीट करा लिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोगों का मार्च, जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का जो है मार्च 2023 तक आप लोगों का जो है इसका जो है आप लोगों का जो है एग्जाम करा लिया जाएगा, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को इससे रिलेटेड जो भी डाउट थे सारे डाउट क्लियर हो चुके हैं। कोई भी आप लोगों के मन में सवाल उठ रहा है तो आप लोग बेझिझक आप लोग जो है कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई विद इन चौबीस घंटे के अंदर आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा है, तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैं मिलता हूं फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। जाने से पहले आप लोगों से मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूं फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने चैनल ऑल QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सीआईएसएफ में आप लोगों के लिए जो है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई के पोस्ट पर काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट आई हुई है, जिसका आप लोगों का जो है ऑनलाइन प्रोसेस जो है स्टार्ट हो चुका है और बहुत सारे बच्चे जो है इसमें जो है ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं और बहुत सारे बच्चे अभी अभी अप्लाई कर रहे हैं। इसके लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ तो लास्ट डेट आप लोगों का पच्चीस अक्टूबर रखा गया है और यहाँ पर जो है फीमेल कैंडिडेट और एसटी एससी कैंडिडेट का कोई भी फीस नहीं लग रहा है, यानी कि बिल्कुल भी फ्री में आवेदन कर सकते हैं। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जरूर इस फॉर्म को अप्लाई करें।
इसके लिए योग्यता जो मांगी गई है आप लोगों से बारहवीं पास मांगी गई है। सिंपल यदि आप लोग बारहवीं पास हो तो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों प्रकार के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ है कि इसका फिजिकल आप लोगों का कब कराया जाएगा, साथ साथ आप लोगों का रिटन एग्जाम कब होने वाला है, फिजिकल में आप लोगों का क्या क्या कराया जाएगा, रिटन एग्जाम आप लोगों का कब होने वाला है, सारी जानकारी आप लोगों को कंप्लीट देने वाला हूं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहना। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। तो मैं आप लोगों को इसके बारे में सारी जानकारी दे देता हूँ।